सबसे पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ कि Download Timer बटन Blogger के अंदर कैसे काम करेगा। यहाँ पे क्लिक here लिखा आ रहा है और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे पाँच सेकंड का यहाँ पे टाइमर मेरा शुरू हो गया। अब इस पाँच सेकंड के टाइमर को भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे ही मैं डाउनलोड फाइल पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे मेरी वेबसाइट यहाँ से ओपन हो चुकी है। आपको अपने Blogger के डैशबोर्ड में लॉगिन करना है, थीम में जाना है और इस एरो के बटन पे क्लिक करके सबसे पहले आपने बैकअप लेना है। अगर किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है कोड को ऐड करने के बाद तो फ्रेंड्स आपके पास एटलीस्ट आपके वेबसाइट का बैकअप रहेगा जिसे आप इजीली बाद में रिस्टोर कर सकते हैं। बैकअप लेने के बाद आपने एडिट एचटीएमएल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से मैं आपको अपनी वेबसाइट का लिंक दूंगा, डायरेक्ट आप इस पेज में आएंगे। यहाँ पे पेज को थोड़ा सा नीचे करेंगे तो सीएसएस का आपको एक कोड मिलेगा। इस पूरे कोड को आपने यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे हेड टैग के नीचे आप पूरे कोड को पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद वापस आप इस वेबसाइट में आएंगे, पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पे आपको ये जावास्क्रिप्ट मिलेगी। इस पूरी जावास्क्रिप्ट को आपने कॉपी करना है, फिर से डैशबोर्ड में आएंगे, पेज को बिल्कुल नीचे करेंगे और लास्ट में आपको मिलेगा क्लोजिंग बॉडी टैग। ठीक इसके ऊपर आपने जावास्क्रिप्ट को पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद आप एक बार सेव करके चेक करें किसी तरह का कोई एरर तो नहीं आ रहा। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे पास कोई भी एरर नहीं आया। अब वापस यहाँ से आपने बैक करना है, न्यू पोस्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आपने एचटीएमएल को सिलेक्ट करना है और आपकी जो भी पोस्ट है उसके अंदर आप इसको ऐड करना चाहते हैं या नई पोस्ट क्रिएट कर रहे हैं तो यहाँ पे ऑब्वियसली आपने टाइटल देना है। अगर आप अपनी पुरानी पोस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो वापस आपने इस वेबसाइट में आना है, पेज को नीचे करेंगे और यहाँ पे जितना भी कोड है उसे कॉपी करेंगे और आपकी जो पुरानी पोस्ट है उसमें आप जहाँ पे भी ऐड करना चाहते हैं उस पूरे कोड को ऐड करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे फोर टाइम्स मैंने हैशटैग दिया है। अब इस हैशटैग को आपने अपने लिंक से रिप्लेस करना है। अगर आप अपनी किसी वेबसाइट का लिंक देना चाहते हैं या फिर कोई डाउनलोड लिंक देना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे उसे ऐड करना है। यहाँ पे मैंने अपनी वेबसाइट का नाम डाल दिया, आप चाहे तो कोई डाउनलोड लिंक दे सकते हैं। मैंने इसकी पोजीशन सेंटर रखी है, आप इसे लेफ्ट राइट देना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। क्लिक here मैंने यहाँ पे लिखा है, आप यहाँ पे इसे रीड मोर, बाय नाउ या जो भी आप वर्ड देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद मैंने पब्लिश के ऊपर क्लिक करा, कंफर्म पे क्लिक करा और यहाँ से मैं आपको इस पोस्ट पे क्लिक करके दिखा देता हूँ वो किस तरह की दिखाई दे रही है। यहाँ पे क्लिक here लिखा आ रहा है और जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे पाँच सेकंड का यहाँ पे टाइमर मेरा शुरू हो गया। अब इस पाँच सेकंड के टाइमर को भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे ही मैं डाउनलोड फाइल पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे मेरी वेबसाइट यहाँ से ओपन हो चुकी है।
आप चाहे तो डाउनलोड फाइल की जगह कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे टाइमर मैंने सिर्फ 5 सेकंड्स का दिया है, आप इसे जितनी देर का देना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको फिर से अपने थीम के सेक्शन में जाना पड़ेगा। यहाँ से बैक करना है, थीम में जाना है और यहाँ से आप एडिट एचटीएमएल के ऊपर क्लिक करेंगे। पेज को बिल्कुल नीचे करेंगे जहाँ पे बॉडी टैग था, क्लोजिंग बॉडी टैग, यहाँ पे आपको कोड मिलेगा 5, मतलब 5 सेकंड का टाइमर। अब यहाँ पे आप जितनी देर का भी टाइमर सेट करना चाहते हैं उसको यहाँ पे सेट कर देंगे और सेव के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया। सेव होने के बाद वापस मैं यहाँ पे आऊँगा, अपने पेज को रिफ्रेश करूँगा। रिफ्रेश करने के बाद फिर से मैंने क्लिक here पे क्लिक करा और आप देखेंगे यहाँ पे मेरा 15 सेकंड से टाइमर स्टार्ट हो चुका है।